प्यारे साथियों, यदि आप लोग भी क्लास टेंथ का फाइनल एग्जाम 2025 में देने जा रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि प्यारे साथियों अभी के इस वीडियो में हम लोग फिजिक्स का चैप्टर नंबर जो प्यारे बच्चों आपका वन है, प्रकाश का परावर्तन, इस चैप्टर से जितना भी ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न आपके फाइनल एग्जाम 2025 में पूछा जाएगा, हम लोग सारे प्रश्न को इस वीडियो में कवर करेंगे। और इस वीडियो को यदि आप लोग पूरा कंटिन्यू देख लेते हो तो इस चैप्टर से एक भी प्रश्न आपके एग्जाम में इसके बाहर नहीं रहेगा, यानी इस वीडियो से, ठीक है। तो चलिए फटाफट से हम लोग आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। देखना यहाँ पर सबसे पहला नंबर प्रश्न बोला गया है। पहला नंबर प्रश्न है कि किसी दर्पण या चिकने तल पर प्रकाश की किरणें आपतित होने पर परावर्तन क्या होता है। तो बिल्कुल याद कर लीजिएगा, ये आपका नियत होता है, यानी पहला का right answer option number A बिल्कुल जो ना करेक्ट हो जाएगा। इसके आगे देखना प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर दो बोला जा रहा है। उससे पहले मैं बता दूं, यदि आप लोग डेली क्लास करना चाहते हो प्यारे बच्चों और आपका भी टारगेट 450 प्लस स्कोर लाना है 2025 में, तो बिल्कुल हो सकता है। इसके लिए आप प्यारे बच्चों क्या करिए, शाम में डेली आपका जो है ना क्लास होता है प्यारे बच्चों, जो कि छः बजे होता है, तो आप लोग जरूर जुड़ा करिए छः पी एम पर डेली आपका कंटिन्यू क्लास चलता है। और इसका पीडीएफ वगैरह कहाँ मिलेगा वो मैं अभी आपको वीडियो के अंत में जो है ना सारा चीज़ बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो बोला कि किसी समतल दर्पण में लेटर जो पी को देखने पर वह कैसा मालूम पड़ता है, ठीक है। तो बिल्कुल याद रखिएगा प्यारे बच्चों, दो का राइट आंसर बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर होगा ऑप्शन सी, यानी कि क्यू के जो ना क्यू जैसा मालूम पड़ता है, क्योंकि देखो यहाँ पर पी लिखा है तो इसका अगर उल्टा किया जाए तो क्यू के जैसा ही दिख रहा है, इसलिए यह बात पूछा गया, तो ये आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर जो है ना आपसे तीन नंबर बोला प्रकाश क्या है प्यारे बच्चों, तो प्रकाश आपको ध्यान रखना है, प्रकाश जो है ना ये आपका हो जाता है आंखों को प्रभावित करने वाली ऊर्जा, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर चार बोला जा रहा है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब क्या होता है, ये क्वेश्चन 2015 में पूछा जा चुका है, तो नोट कर लेना। चार का right answer option number B होगा, आभासी होता है एंड साथ में सीधा, तो आप लोग ऑप्शन नंबर किसको नोट करेंगे, ऑप्शन नंबर बी को नोट कर लीजिएगा। इसके आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखेंगे आप लोग पांच नंबर है, समतल दर्पण द्वारा समतल दर्पण में किस प्रकार के प्रतिबिंब बनता है, तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा प्यारे बच्चों, ये बनता है आभासी प्रतिबिंब, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल जो है ना यहाँ पर क्या होगा, राइट हो जाएगा। इसके आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आप लोग देखेंगे छह नंबर बोला प्रकाश की किरणें के जो है ना प्रकाश की किरणें के सरल रेखी सरल रेखा रैखिक गमन का अनुप्रयोग क्या है, तो बिल्कुल आप याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल यहाँ पर आप क्या नोट करेंगे प्यारे बच्चों, तो बिल्कुल देखिए ये, ये तो एक आपका सूर्य का ग्रहण होता है, ठीक है, उसके बाद ये आपका चंद्र का ग्रहण होता है, तो ऑप्शन नंबर डी में दोनों दिया गया है, इसलिए डी नंबर जो है ना बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाएगा। और प्यारे बच्चों मैं बता दूं, बिल्कुल आप लोगों को ना मैं बेसिक से ही पढ़ा रहा हूं, क्योंकि चैप्टर वाइज आपका चल रहा है। अगर आप लोगों ने मैथ का क्लास नहीं किया तो चैनल पे जाना प्यारे बच्चों, आपको मैं बताऊंगा लास्ट में आपको ना प्ले लिस्ट में जाओगे चैनल पे तो टेंथ मैच टॉप जो ना मैं टेंथ मैच फाउंडेशन बैच 2025।
इस प्रकार से लिखा मिलेगा। उसमें चैप्टर नंबर टू तक आपका जो ना कंप्लीट हो चुका, तो उसे जरूर जा करके कर लेना। और फिर नेक्स्ट क्लास जो होगा उसमें हम लोग चैप्टर नंबर मैथ का तीन करेंगे, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन आते हैं कि किसी वस्तु की छाया तभी बन सकती है जब प्रकाश की किरणें गमन करती है किस दिशा में, तो बिल्कुल याद रखिए ये जो ना सीधी रेखा में, ऑप्शन बिल्कुल एक करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आप देखेंगे तो आठ नंबर बोला गया, बोला गया प्रकाश स्रोत के सामने एक हरी रंग की छड़ी को खड़ा कर रख देने पर उसकी छाया कैसी होगी, तो बिल्कुल आप नोट करना आठ का ऑप्शन नंबर सी होगा, ये काली रंग की हो जाएगी, ऑप्शन सी करेक्ट है। इसके आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ बोला गया किसी प्रकार के स्रोत के सामने एक रुकावट रख देने पर क्या होगा, तो बिल्कुल नौ का नोट कर लेना, ऑप्शन नंबर डी होगा। क्या क्या हो जाएगा, तो छाया बनेगा, ठीक है, और साथ में क्या हो जाएगा, उप छाया भी बनेगा, तो ऑप्शन नंबर डी में दोनों दिया है तो डी करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस देखना, बोला जा रहा है प्रकाश स्रोत के सामने एक गेंद को रख देने से उसकी छाया क्या होगी। अब देखो ये है प्यारे बच्चों सूर्य, ठीक है, देखना यहाँ पर ये है सूर्य, अगर इसका प्रकाश आ रहा है, ठीक है, इसका प्रकाश क्या हो रहा है, आ रहा है। अगर यहाँ पर एक बॉल रख दिया जाए तो बॉल रखा गया तो यहाँ पर पड़ेगा, तो बॉल का यहाँ पर क्या बनेगा, छाया इस प्रकार से यहाँ पर बनेगा। तो वही बात पूछा क्या बनेगा, तो बिल्कुल नोट कर लेना। यहाँ पर क्वेश्चन बोला कि प्रकाश स्रोत के सामने एक गेंद को रख देने पर उसकी छाया कैसी बनेगी, तो बिल्कुल आपको ध्यान रखना है छाया जैसा गेंद होगा वैसा ही बनेगा, यानी कि बिल्कुल वृत्ताकार बनेगा, ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह बोला जो ना पृष्ठ के भौतिक अनुभूति को क्या कहा जाता है, तो ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, प्रकाश कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है प्रकाश एक क्या है, प्रकाश एक रूप का क्या है, तो बिल्कुल याद कर लेना प्रकाश एक रूप का जो ना ऊर्जा है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इसके आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर जो ना तेरह बोला गया किसी माध्यम में प्रकाश की किरणें माध्यम के कणों को क्या कहते हैं, तो तेरह का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। ये आपका तीनों होगा, एक तो हो जाएगा गमन करती है, साथ में प्रकाशित करती है, साथ में क्या होता है मध्यम जो ना माध्यम के कणों में गति प्रदान करती है, तो ऑप्शन नंबर डी जो आपका है ये बिल्कुल करेक्ट होगा, ए बी सी डी तीनों। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह बोला प्रकाश किस ऊर्जा का रूप है, तो चौदह का आप नोट करेंगे ये आपका जो है ना विकिरण ऊर्जा का रूप होगा, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट होगा। इसके आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है प्रकाश तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती है, तो पंद्रह का right answer option number B होगा, ये आपका विद्युत चुंबकीय तरंगे होगी, यानी ऑप्शन बी करेक्ट है। इसके आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे सोलह है प्रकाश तरंगे के गमन के लिए किस प्रकार के माध्यम में की आवश्यकता होती है, तो सोलह का ऑप्शन बी होगा, ये बिल्कुल किसी प्रकाश की माध्यम नहीं होगी। इसके आगे बढ़ते हैं, आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर सत्रह बोला कि प्रकाश का तरंगदैर्घ्य अन्य बाधाओं की तुलना में क्या होता है, तो बिल्कुल आप नोट कर लेना सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, बहुत छोटा हो जाता है। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर आपसे अठारह बोला प्रकाश किरण क्या है प्यारे बच्चों, तो बिल्कुल याद कर लेना अठारह का राइट आंसर ये होगा एक बिंदु जो ना प्रकाश एक बिंदु पट है, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पर राइट होगा। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर उन्नीस बोला किरणों के समूह, जो किरण के समूह होते हैं उसे क्या कहा जाता है, तो बिल्कुल याद कर लेना उन्नीस का ऑप्शन सी होगा, ये बिल्कुल एक तो किरण पुंज होता है, साथ में प्रकाश पुंज होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। इसके आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 20 बोला गया, किसी उच्च कोटि की पाली जो ना पालिश किए गए दर्पण अपने पर दर्पण पर पड़ने वाले प्रकाश को परावर्तित किसमें करेगी? तो बिल्कुल 20 का आप नोट कर लेना, ये आपका पूर्ण रूप से करेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 बोला तेर लगा कागज क्या होता है? तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर सी होगा, ये आपका पारभासक होता है ना, ऑप्शन सी है। इसके आगे बाईस नंबर क्वेश्चन है कि आधुनिक क्वांटम सिद्धांत के आधार पर प्रकाश को क्या कहा जाता है ना, तो इस इस पे बोला गया आधुनिक क्वांटम सिद्धांत पर, तो बिल्कुल याद कर लीजिए। बाईस का क्या होगा? ऑप्शन सी होगा। ये आपका जो है ना प्यारे बच्चों दोनों में से कुछ नहीं माना जा सकता है, ठीक है, तो ऑप्शन क्या होगा? सी करेक्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे तेईस नंबर बोला गया कि सूर्य से आने वाला प्रकाश पुंज कैसा होता है? तो तेईस का ऑप्शन नंबर बिल्कुल नोट करना सी होगा, ये आपका समांतर जो ना समांतर प्रकाश पुंज होगा, ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस बोला प्रकाश की किरणें किसमें गमन करती है? काफी भी भी क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, देखना ये क्वेश्चन ना आपसे 2020 में भी पूछा, सत्रह में भी पूछा है, ठीक है। देखना इसका राइट आंसर क्या होगा? प्रकाश पुंज की किरणें गमन करती है किस दिशा में? तो बिल्कुल ये करती है जो ना सीधी रेखा में, तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर पच्चीस बोला प्रकाश के जो परावर्तन है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम है? तो बिल्कुल ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2015-20 में भी पूछा है ना, तो बिल्कुल टोटल दो नियम है, इस बार भी पूछा गया है, 2024 में भी पूछा गया है, तो बिल्कुल ध्यान रखना ऑप्शन क्या होगा? बी बिल्कुल राइट होगा। समझ आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि फोकस पर जो ना अभिसारित करने वाला किरण पुंज परावर्तन के बाद समांतर हो जाता है किसमें? तो बिल्कुल आप 26 का नोट करेंगे, ऑप्शन नंबर ए होगा, ये आपका अवतल दर्पण में होता है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर जो ना राइट होगा। इसके आगे देखना प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपसे बोला गया, बोला गया यहाँ पर कि जो है ना क्वेश्चन क्या बोला है, बोला गया प्यारे बच्चों आप लोगों से कि एफ बराबर जो है ना आर बटे में टू, बताइए ये सत्य किसके लिए, ये फॉर्मूला एक आपका प्यारे बच्चों होता है ना, तो बिल्कुल यही बात बोला कि एफ बराबर आर बटे टू सत्य केवल किस में होगा, तो बिल्कुल सत्ताईस का नोट करना, ये आपका जो है ना बिल्कुल अवतल दर्पण के लिए भी सत्य है, उत्तल दर्पण के लिए भी, तो ऑप्शन ए बी दोनों, यानी कि ऑप्शन सी में दिया है तो सी करेक्ट होगा। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर आपसे बिल्कुल अट्ठाईस नंबर बोला कि किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी यानी कि बहुत बड़ा होता है, सीधा साथ में जो है ना बिंब से क्या होता है प्यारे बच्चों, देखना यहाँ पर बिंब से बड़ा, बिंब से बड़ा पाया गया, आ, पाया गया। वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए इसके लिए प्यारे बच्चों कहाँ पर रखा जाएगा दर्पण के सामने, ये 2013 का पूछा गया क्वेश्चन है, तो बिल्कुल 28 का आप नोट करना, ये दर्पण के जो ध्रुव होते हैं तथा मुख्य फोकस के बीच में, तो ऑप्शन डी करेक्ट है।
आगे बढ़ते हैं, उनतीस नंबर क्वेश्चन बोला, दर्पण की चौड़ाई को दर्पण का क्या कहा जाता है? 2018 का पूछा गया क्वेश्चन है, तो बिल्कुल याद कर लेना। ये कहा जाता है प्यारे बच्चों को या तो बिल्कुल वी ये द्वारक आपका कहा जाता है, द्वारक। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर तीस देखना, बोला गया कि कौन सा किरण आरेख सही नहीं है। तो देखो फॉर्मूला यहाँ पर बिल्कुल दिया गया है प्यारे बच्चों, देखो यहाँ पर ना डायग्राम के जरिए आपको बताया गया है, ठीक है, समझने का प्रयास करना। डायग्राम है पहला, देखो ये जो डायग्राम है इसमें ना आपका इधर तीस डिग्री है, इधर पैंतालीस डिग्री है, ठीक है, और इस प्रकार से यह सारा का सारा डायग्राम है। तो देखो इसमें जो राइट आंसर होगा मैं आपको बताने का प्रयास करूँ तीस का, तो बिल्कुल ये ऑप्शन डी होगा, ए बी दोनों होगा, एक तो बी डायग्राम सही है, साथ में ये आपका सी ए बी दोनों सही है, ए बी सही है और बी भी, तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी में दिया तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसके आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आप देखेंगे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर बिल्कुल यहाँ पर ना आपसे क्या बोला है, ध्यानपूर्वक समझना। क्वेश्चन जो बोला है ना ये प्यारे बच्चों क्वेश्चन आपसे देखना प्यारे बच्चों, क्वेश्चन बोला है इकतीस नंबर की अवतल दर्पण के प्रकार जो ना प्रकरण में किसी वास्तविक और उल्टे प्रतिबिंब के लिए आवर्धन क्या होगी। तो बिल्कुल इकतीस का आप नोट करना, ऑप्शन ए होगा ऋणात्मक यानी कि माइनस में होगी। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर बत्तीस बोला अवतल दर्पण में आभासी और सीधा प्रतिबिंब के लिए आवर्धन क्या होता है। तो बत्तीस का ऑप्शन नंबर बिल्कुल नोट करना, ये आपका वी होगा यानी कि धनात्मक यानी कि प्लस में होता है। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर तैंतीस बोला जा रहा है कि नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए जो ना बिन, जो ना बिंब दूरी ली जाती है, कहाँ से, ये 2019 का पूछा गया क्वेश्चन है, तो बिल्कुल याद कर लेना, ये आपका ऋणात्मक से ली जाती है यानी माइनस से आपका बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट होगा। इसके आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बिल्कुल आपसे देखना प्यारे बच्चों, यहाँ पर ना चौंतीस नंबर बोला गया कि एक प्रयोग में अवतल दर्पण द्वारा किसी बिंब का वास्तविक एक वास्तविक प्रतिबिंब एक पर्दे पर जो ना प्राप्त किया जाता है। दर्पण की फोकस दूरी को निर्धारित करने के लिए प्रयोगकर्ता को सामने क्या मतलब प्रयोगकर्ता को जो है ना आ, मापने की जरूरत क्या पड़ेगी। तो बिल्कुल याद कर लीजिए इसका राइट आंसर चौंतीस का ऑप्शन नंबर ए होगा। ये आपका जो है ना प्यारे बच्चों पर्दा तथा पर्दा के बीच की दूरी को मापना पड़ेगा, ऑप्शन ए होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पैंतीस बोला गया अवतल दर्पण में अवतल दर्पण के प्रकार जो ना प्रकरण में दर्पण द्वारा प्रतिबिंब सदैव आभासी सदैव क्या होता है आभासी होता है, सीधा होता है, तो यह किस प्रकार का आवर्धन होगा। तो बिल्कुल नोट करिए पैंतीस का ऑप्शन होगा, ये आपका धनात्मक यानी कि प्लस में होगा। इसके आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आप देखना यहाँ पर बोला जा रहा है आपसे छत्तीस नंबर, और प्रश्न क्या बोला, प्रश्न बोला कि किसी गोलिया दर्पण का रैखिक आवर्धन जो एम है आ, क्या हो, एम जो है ना आवर्धन क्या होगा यदि जो है ना प्रतिबिंब के प्रतिबिंब का आकार एच और वस्तु का आकार एच माना जाए, एच डैश प्रतिबिंब का आकार है और एच है वस्तु का, तो आवर्धन इसके लिए एम बराबर क्या होगा। तो बिल्कुल देखो प्यारे बच्चों फॉर्मूला आपको पता ही होना चाहिए छत्तीस का, जैसे कि एम बराबर जो होता है ना आवर्धन बराबर आपका जो ना ऊंचा आकार होता है, साथ में क्या होता है प्यारे बच्चों वस्तु की ऊंचाई, तो इस प्रकार से होगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, आगे आप देख लेना सैंतीस नंबर क्वेश्चन बोला गया कि किस दर्पण का उपयोग सामान्यतः वाहनों यानी कि गाड़ी जो होता है प्यारे बच्चों उसके पश्च दृश्य यानी कि पीछे के दृश्य को देखने के लिए किया जाता है। तो बिल्कुल याद कर लेना ये किया जाता है आपका उत्तर दर्पण का, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अड़तीस नंबर है कि अवतल उत्तल दर्पण में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है, तो आपको याद रखना है प्यारे बच्चों, ये बनता है आपका आभासी, यानी कि बहुत बड़ा बनता है ना, आभासी बनता है। एक सेकंड प्यारे बच्चों, देखो अड़तीस है ना, तो अड़तीस का भी ही होगा, आभासी मतलब कि थोड़ा सा बड़ा तो बनता ही है ना। इसके आगे देखना काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उनचालीस है कि दाढ़ी बनाने के लिए उपयुक्त गोलिया दर्पण में, उपयुक्त गोलिया दर्पण में सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए चेहरे को कहाँ रखना, रखना चाहिए, तो बिल्कुल याद कर लेना प्यारे बच्चों, चालीस का उनचालीस का ऑप्शन नंबर डी होगा। ये आप प्यारे बच्चों देख लेना, कहीं पर भी रखा जा सकता है, इनमें से कोई नहीं होगा, डी करेक्ट नोट करना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखना यहाँ पर चालीस नंबर बोला गया कि वास्तविक पर, जो ना वास्तविक वस्तु हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है, वो क्या है प्यारे बच्चों, तो बिल्कुल याद कर लेना, वो ना समतल और उत्तल दोनों हमेशा क्या करता है, सीधा प्रतिबिंब बनाता है, तो ऑप्शन ए राइट होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आप देखना यहाँ पर ना इकतालीस बोला कि वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है, तो इकतालीस का ऑप्शन नंबर बी होगा, उल्टा होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखना बयालीस नंबर है, दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है। दाढ़ी बनाने के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो हज़ार ग्यारह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, साथ में दो हज़ार चौबीस में भी पूछा गया है, दो हज़ार तेईस में भी पूछा गया, तो काफी इंपॉर्टेंट होता है ना, तो आप नोट कर लेना बयालीस का ऑप्शन नंबर ए होगा, ये आपका अवतल दर्पण होता है। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर आपसे बोला गया प्यारे बच्चों तैंतालीस नंबर कि बीस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण को सूर्य प्रकाश के सामने रखा जाता है, प्रधान अक्ष पर एक खास बिंदु पर कागज का जो ना कतर, कतरन उठता है, इस बिंदु की दूरी क्या हो सकती है प्यारे बच्चों, तो बीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी गई है, तो इसलिए हम लोग बिल्कुल कह देंगे तो कि बीस ही सेंटीमीटर की दूरी पर होगा, ठीक है, कहने का अर्थ यही होगा। चलो आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, आगे आप लोग क्वेश्चन देख, अगली क्वेश्चन चौवालीस नंबर है कि गोलिया दर्पण की वक्रता त्रिज्या यदि चालीस सेंटीमीटर है तो बताइए उसकी फोकस दूरी क्या है, तो चालीस सेंटीमीटर है, आपको पता है ना, यहाँ पर क्या बोल दी है, फोकस दूरी करने बोली है, तो इस कारण से हम लोग क्या कहेंगे, तो बिल्कुल यहाँ पर नोट करना है प्यारे बच्चों। अगर इसको निकालना भी चाहो तो कैसे निकालोगे, तो बिल्कुल देखो आप यहाँ पर फॉर्मूला के अकॉर्डिंग निकाल सकते हो, एफ बराबर यदि प्यारे बच्चों आप लोग आर बटे टू फॉर्मूला होता है ना, तो रख दो। देखो यहाँ पर बिल्कुल रखोगे ना प्यारे बच्चों तो क्या हो सकता है, तो एफ का वैल्यू यहाँ, यहाँ एफ के बराबर ना निकालोगे प्यारे बच्चों, बिल्कुल एफ के बराबर निकालोगे तो देखो यहाँ पर आर का वैल्यू जो होगा, आर का वैल्यू यहाँ पर पहले ही चालीस दिया है तो चालीस यहाँ पर रख लो, ठीक है, बटे में टू है तो टू काट दो, कैंसिल आउट करोगे तो बीस आएगा, इस कारण से ये आपका बीस सेंटीमीटर होगा, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर सी सही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखना पैंतालीस के मुख्य अक्ष के मुख्य अक्ष दर्पण के ध्रुव पर क्या होता है, तो बिल्कुल आप नोट कर लेना, ये आपका जो ना अभिलंब होता है, ऑप्शन ए करेक्ट है। अगली क्वेश्चन है छियालीस नंबर की, एक दर्पण एक अवतल दर्पण में वस्तु की स्थिति ध्रुव और फोकस के बीच होती है, तो इसका उसका प्रतिबिंब क्या बनेगा, तो बिल्कुल नोट कर लेना, ये आपका बनेगा काल्पनिक और बड़ा, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर सैंतालीस बोला किसी गोलिया दर्पण तथा किसी पतले गोलिया लेंस दोनों की फोकस दूरी यदि माइनस में पंद्रह सेंटीमीटर हो तो दर्पण क्या दर्प जो ना तो दर्पण और लेंस की संभवता क्या किस प्रकार का होगा, तो बिल्कुल ये याद कर लीजिए, ये आपका दोनों दोनों अवतल लेंस ही होगा, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है।
इसके आगे देखना अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरणें अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष पर, मुख्य अक्ष के एक बिंदु से होकर गुजरती है। इस बिंदु में को दर्पण में क्या कहेंगे, तो बिल्कुल याद कर लेना, ये आपका जो है ना फोकस कहलाता है, तो ऑप्शन यहाँ पर एक सी करेक्ट होगा। इसके आगे देखिए उनचास नंबर क्वेश्चन है, किस दर्पण का दृष्टि दृष्टि क्षेत्र बड़ा होता है, तो बिल्कुल उनचास का ऑप्शन सी होगा, अवतल उत्तल दर्पण का। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर पचास है, गोलिया दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होगी, तो वक्रता त्रिज्या की बोली गई तो आधी होगी, ठीक है। यहाँ पर वक्रता त्रिज्या ना बोला, त्रिज्या मतलब आधा होता है, तो यहाँ पर बिल्कुल कहेंगे हम लोग क्या हो सकता है, तो देखो यहाँ पर राइट आंसर पचास है ना प्यारे बच्चों, तो बिल्कुल आधी हो जाती है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर इक्यावन बोला गया कि निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक मतलब कि प्लस में होती है, ठीक है, तो बिल्कुल ये तो आपका कौन सा होता है, याद कर लीजिए पचास का ऑप्शन बी, ये आपका जो है ना उत्तल दर्पण होगा। अगर माइनस में बोला जाए कौन होगा, तो बिल्कुल अवतल दर्पण। तो ये दोनों क्वेश्चन को याद रखिए। देखिए क्वेश्चन नंबर बावन है कि सोलर कुकर में प्रयोग किए जा, जाते हैं किसका, तो सोलर कुकर जो है वो उसमें किसका प्रयोग होता है, तो बिल्कुल अवतल दर्पण का, तो ऑप्शन ए होगा। इसके आगे आप देखना क्वेश्चन नंबर तिरपन है, रोगियों के नाक कान गले आदि की जांच के लिए डॉक्टर किसका प्रयोग करते हैं, तो बिल्कुल याद कर लीजिए ये करते हैं प्यारे बच्चों अवतल लेंस का। अगली क्वेश्चन देखना, बोला गया चौवन नंबर प्रश्न की जो है ना आई बराबर आर, आई बराबर आर यानी कि इस प्रकार से आई बराबर में आर, तो ये किस पर लागू नहीं होगा, ठीक है, तो बिल्कुल याद कर लीजिए ये लागू नहीं होता है किस पर, तो किसी पर नहीं होता है, ना ही ना ही अवतल लेंस दर्पण पर, उत्तल दर्पण, ना ही समतल पर। इसके आगे देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पचपन नंबर की, टॉर्च से किस प्रकार का किस प्रकार के प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है, तो बिल्कुल यहाँ पर जो होगा ये आपका संत जो ना संसृत प्रकाश पुंज होगा, यानी ऑप्शन सी होगा। आगे आप लोग देखना क्वेश्चन नंबर छप्पन बोला कि 20 सेंटीमीटर के फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण को सूर्य के सूर्य प्रकाश के सामने रखा जाता है, इसके आ, सामने डी दूरी आ, पर रखी माचिस की तीली जल उठती है, तो बताइए डी का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो बिल्कुल देखना प्यारे बच्चों डी का जो वैल्यू होगा बिल्कुल आप नोट करना, ये आपका 20 सेंटीमीटर ही रहेगा, ठीक है। चलो इसके आगे देखते हैं संतावन नंबर क्वेश्चन है कि दर्पण के सामने किसी भी दूरी पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब सीधा प्रतीत होता है, वह क्या कहलाता है, तो बिल्कुल याद कर लेना ये आपका बिल्कुल कहलाता है प्यारे बच्चों जो है ना ये कहलाता है या, या जो ना ये समतल या उत्तल जो है ना दोनों कहलाता है, तो ऑप्शन डी होगा। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर अंठावन बोला गया कि किसी का किसी कार का जो ना अग्रदीप में प्रयुक्त दर्पण निम्नलिखित में से कौन सा होता है, तो बिल्कुल आप याद कर लेंगे ये आपका जो है ना अवतल दर्पण होता है।
इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर उनसठ बोला कि जो ना दर, जो दर्पण सूत्र क्या है प्यारे बच्चों, दर्पण का सूत्र क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है ना, तो बिल्कुल याद कर लेना। दर्पण का जो सूत्र होता है ये आपका क्या होता है प्यारे बच्चों, ये आपका वन बटे जो ना वी होता है प्लस में वन बटे यू होता है बराबर में वन बटे एफ होता है। तो ऑप्शन नंबर जो कि आपका यहाँ पर बिल्कुल क्या दिया गया है यहाँ पर ए में, तो इस प्रकार से भी आपको मिल सकता है। एफ बराबर डायरेक्ट आपको वन बटे वी दिया जा सकता है और प्लस में वन बटे यू, तो इस प्रकार से भी कैसे भी मिले तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, साठ नंबर क्वेश्चन बोला गया समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है, ठीक है। तो बिल्कुल क्या याद कर लीजिएगा, ये आपका अनंत होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इकसठ नंबर क्वेश्चन बोला गया आपसे कि अवतल दर्पण के सामने वस्तु को कहाँ रखा जाए ताकि प्रतिबिंब उल्टा साथ में वास्तविक और समान आकार का दिखाई पड़े। तो बिल्कुल हम क्या करेंगे, इसको रखेंगे प्यारे बच्चों कहाँ पर, तो इसको हम रखेंगे वक्रता केंद्र पर, यानी ऑप्शन सी करेक्ट है। इसके आगे देखना क्वेश्चन नंबर आपसे जो बोला है बासठ नंबर है, एक गोलिया दर्पण की फोकस दूरी यदि प्लस में क्या है 20 सेंटीमीटर है, क्या है प्यारे बच्चों, प्लस में 20 सेंटीमीटर है, तो बताइए यह गोलिया दर्पण कैसा होगा। तो बिल्कुल आप याद रखिए प्लस किस में होता है, मैंने भी बताया था प्लस जो होता है अवतल दर्पण में होता है, यही ना बोला था मैंने। ये प्यारे बच्चों बासठ है ना, नहीं अवतल में नहीं होता है, ये तो उत्तल में होता है ना। तो इस प्रकार से ये प्लस में अंक है तो कहेंगे अवतल में होगा, ठीक है। अगर यही 20 सेंटीमीटर जो है, अगर यही प्यारे बच्चों 20 सेंटीमीटर आपको माइनस में दे दिया जाता तो हम क्या कहते हैं कि उत्तल में होगा, अवतल में होगा। तो इस प्रकार से इसका जो राइट आंसर होगा बासठ नंबर का क्या हो जाएगा, देखना बासठ का जो होगा बिल्कुल आप नोट कर लेना, बासठ का जो होगा ना प्यारे बच्चों ये बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। तो ये चैप्टर आपका जो है ना प्यारे बच्चों चैप्टर नंबर टू जो था यह पहला था ना प्यारे बच्चों, एक सेकंड देखना, चैप्टर नंबर पहला समाप्त हो चुका है। हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, वीडियो को आप शेयर कर लेना और इसका पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप जो है ना प्यारे बच्चों नंबर मेरा ले सकते हो, नंबर मैं आपको देने का प्रयास करूंगा, इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करना, ठीक है। देखो नंबर है अंठानवे तीन सौ पचपन और आप नोट करना तीन सौ पचपन सोलह सात सौ दस पर आप लोग क्या करेंगे, hi sir class tenth and आप लिख देंगे अपना नेम, क्या लिख देंगे अपना नेम और जिला का जो नेम है दोनों भेज दीजिएगा, तो मैं आपको ग्रुप में डायरेक्टेड कर दूंगा, वहीं पर आपको नोट्स मिलेगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप तैयार रहना कल क्लास करने के लिए जो कि आपका छः बजे शाम में होगा, ठीक है। तो मिलते हैं प्यारे बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।